Assalamualaikum। आज हम बनाएंगे mewe ke laddu. Dry fruits laddu एक हेल्दी और न्यूट्रिशियस मिठाई है जो आसानी से घर पर बनाई जा सकती है। ये laddu बिना शक्कर, गुड़ या फिर मिश्री के बनाए जाते हैं और बहुत ही ज़्यादा एनर्जी से भरपूर होते हैं। इन लड्डुओं को आप एज आ स्नैक्स या फिर डेजर्ट सर्व कर सकते हैं और ये फेस्टिवल्स के लिए भी एक परफेक्ट मिठाई है। तो चलिए बनाते हैं आसान और हेल्दी ड्राई फ्रूट्स के laddu. इस रेसिपी को बनाने के लिए
मैंने एक बॉल खजूर ली है, एक बॉल छुआरे लिए हैं, एक बॉल में मुनक्के लिए हैं और ये एक बॉल मैंने अखरोट लिए हैं। ये बादाम है, इनको भी एक बॉल लिया है। काजू भी एक बॉल लिए हैं। एक बॉल अंजीर ली है और ये नारियल का बुरादा है, ये भी एक बॉल लिया है। ये किशमिश है, इसको भी मैंने एक बॉल लिया है। और ये सभी 9 तरह के मेवे हम बराबर क्वांटिटी में लेंगे। इसके बाद हम मुनक्का, खजूर और छुआरा इसके बीज हम निकाल देंगे। और अब हम एक ग्राइंडर लेंगे और उसमें हम काजू डालकर इसको ग्राइंड कर लेंगे। देखिए मैंने काजू ग्राइंड कर लिए हैं और इसको अब हम एक बर्तन लेंगे, उसमें इसको ट्रांसफ़र कर देंगे। इस तरह से हम सभी ड्राई फ्रूट्स को पीस लेंगे। अब हम ये इसमें बादाम डालेंगे, उनको भी ग्राइंड कर लेंगे और इसको हम इस बर्तन में ट्रांसफ़र कर देंगे। नारियल का बुरादा हम इसमें ऐड कर देंगे और उसके बाद हम अखरोट को ग्राइंड करेंगे और उसको भी हम इसमें डाल देंगे। अब हम किशमिश, खजूर, मुनक्का और छुआरे का पेस्ट बना लेंगे। अगर आपसे आसानी से इस तरह से पेस्ट ना बने तो उबला हुआ पानी को ठंडा करके आप इसमें थोड़ा सा मिक्स कर दीजिएगा तो ये पेस्ट आसानी से बन जाएगा और उस पेस्ट को हम इसमें ऐड कर देंगे। और अब हम इन सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से।
ये देखिए, हमने इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और अब लास्ट में हम इसमें डालेंगे शहद। ये मैंने 4 चम्मच शहद लिया है और इस शहद को हम इसमें ऐड कर देंगे। ये बहुत ही हेल्दी laddu बनेंगे। अब हम इन सभी चीज़ों को हाथ की मदद से बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, मेवे का डो बनकर तैयार हो चुका है। और अब हम इसमें से थोड़ा सा पोर्शन लेंगे, इतना जितना के बेसन का laddu होता है, बस उतना बड़ा। वैसे आपकी मर्ज़ी, आप जितना भी बड़ा बनाना चाहें। ये इस तरह से laddu का शेप हम दे देंगे और ये बहुत ही आसानी से बहुत ही जल्द बनने वाले laddu हैं और खाने में भी बहुत ही टेस्टी होते हैं। देखिए, मैं आपको फिर दिखाती हूँ। इस तरह से हमने थोड़ा सा ये पोर्शन मेवे का लिया और इसको बहुत ही आसानी से रोल किया हाथ पे। ये लीजिए, laddu तैयार है बनके। बहुत ही आसानी से बन जाते हैं और बहुत ही जल्द बन जाते हैं। इसमें कुछ नहीं करना है, सिर्फ हमें पीसना है मेवों को और laddu हमारे बनकर तैयार हो जाते हैं। इस तरह से हम सभी लड्डुओं को बना लेंगे।
तो आप देख सकते हैं ड्राई फ्रूट्स के laddu बनकर तैयार हो चुके हैं और ये बहुत ही मज़ेदार बने हैंगे। अगर आप इसको मार्केट से ख़रीदेंगे तो ये बहुत ज़्यादा आपको महंगे मिलेंगे और अगर आप ये laddu घर पर बनाकर तैयार करेंगे तो आपके laddu बहुत ज़्यादा बनेंगे कम दामों में।
तो ये हेल्दी और बहुत ही आसान सी रेसिपी है, आप इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा। आप इन लड्डुओं को फेस्टिवल्स में अपने मेहमानों के सामने एज अ डेजर्ट या मिठाई के तौर पर सर्व कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये रेसिपी, जो कि बहुत ही आसान और healthy recipe है, पसंद आई होगी।
और रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हो सके तो इसको आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स में भी शेयर कीजिएगा। तो वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं एक नई वीडियो में इंशाल्लाह। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।